माबाप के साथ ऐसा बरताओ होना चाहिए कि माबाप की आवास के सामने हमारी आवास कम हो बाप अगर घर में आता है तो अवलाद को चाहिए कि वो खड़ी हो जाए बाप अंदर आए वो बैट जाए तब अवलाद बैट है यहां तक तालीम दी गई है कि अगर अब्बू घर में दाखिल हो रहे है या वालिदा कहीं पडोस में गई हुई थी वो वापस घर में आ रही है तो घर के अंदर जो बच्चे और बच्चिया हैं उनको चाहिए कि माबाप जब खड़े हो तो खुद बैठे ना रहे बलके खड़े हो जाए माबाप को बैठने दें बाद में ये खुद बैठे हाँ कोई आहम और जरूरी काम में लगे हुए है तो फिर मुकमल खड़े होने का मौका ना हो तो थोड़ा बहुत जिस्मानी हरकत होनी चाहिए तो माबाप का इतना बड़ा मकाम बताया गया है कि अगर वो खड़े हो तो आउलाद ना बैठे बलके वो खड़े हो जाए माबाप को बिठाए बाद में आउलाद बैठे और माबाप की आवाज बुलन होनी चाहिए आउलाद की आवाज पस्त होनी चाहिए कोई काम करने के लिए वो कहें तो हम इसके जवाब में उफ मैं कहना चाहिए उफ का मतलब क्या बेजारगी को जाहिर करना मा ने ऐसा काम करने बोल दिया बाप में फलाद चीज डाने के लिये कहा अभी मैं फ़ला काम में मसरूफ हूँ ऐसा वैसा समझ करके बेजारगी के साथ जवाब देते हुए उफ बोलने से भी मना कर दिया गया तो उफ बोलना मना है तो उल्टा जवाब देना तो और ज्यादा मना है माबाप की बात का इंकार करना तो और ज़्यादा बना है माबाप की बात को काटना माबाप की बात पर एतराज करना सवाल खड़ा करना ये तो और ज़्यादा गुनाह की और बेअदबी की बात है तो अल्लाह अपाक ने फरमाया माबाप के सामने उफ भी मत कहना खामोश रख ए इंसान तू अपने माबाप के सामने अपने बाजुओं को बिछा देना फैला देना यानि गोया के आप अपने माबाप के सरेंडर हो गए माबाप की खिद्मत ये आपकी जिन्दगी का आहम काम बन चुका है माबाप का काम आपका काम बन गया है ऐसा अवलाद को होना चाहिए नफिल अबादत से ज्यादा फसीलत मा की खिद्मत है बाप की खिद्मत है तो घर में जो अपने बड़े बुड़े लोग है चाहे मा हो, बाप हो, दादा दादी हो, नाना नानी हो उनकी खिद्मत जितना हो सके हमें करना चाहिए चाहे वो अपने बिस्तर पर पेशाप पाखाना करते हो चाहे रातों में वो बार बार आपको जगाते हो, उठाते हो बार बार एक ही चीज पूछते हो आपने लाकर के दे दिया फिर उन्होंने वही चीज बंगाई उनको याद ने रहता बुड़े हो चुके है ना जहन कमजोर हो गया दिमाग कमजोर हो गया जिस्वानी आजाद के अंदर कमजोरी आ गई है और उनकी जो साथ पे रहने वाली बीवी है उसका इंतिकाल हो चुका है दिमाग हर तरह से उनका परेशान और मुंतशिर रहता है तो उनका लिहास करना चाहिए उनका खयाल करना चाहिए कुछ भी बोले बड़े आदमी है बुड़े आदमी है बुजरूग आदमी है वो सिर्फ घर में रहे यही हमारे लिए बरकत की चीज़ है उल्मा ने फर्माया अल्बारकतु माआ अकाबिरिकुम तुम्हारे बड़ों के साथ रहोगे तुम्हारी जिन्दगी में बरकत आए